सहकारी कृषि में आ, क्या होता है कि किसानों का एक समूह होता है और ये समूह जो है वो अपने कृषि से अधिक उत्पादन लाभ कमाने के उद्देश्य से कार्य करते हैं। और ये एक सहकारी संस्था बनाते हैं और इस संस्था के माध्यम से ही कृषि का जो कार्य है वो किया जाता है। आ, किसान जो है वो व्यक्तिगत खेत उसका सही सलामत होते हुए भी हम देखते हैं कि सहकारी रूप में कृषि कार्य करते हैं। और इसकी अगली विशेषता ये होती है कि ये जो संस्था बनाई जाती है इस कृषि पद्धति में, यह सहकारी संस्था जो है वो प्रत्येक रूप में जो है हर उत्पाद के रूप में, चाहे हम कृषि उपकरण की बात करें या निर्यात के लिए, बेचने के लिए, सभी रूपों में जो है कृषि की सहायता जो है प्रदान करता है इन संस्थाओं को। फिर ये जो सहकारी संस्था है ये अपने उत्पाद जिस भी जो भी ये प्रोडक्शन करते हैं, कृषि का जो भी उत्पाद होता है, इन उत्पादों को ये संस्थाएँ जो हैं वो अपनी शर्तों पर ही बेचते हैं। अब देखिए हम कि पूरे विश्व में किन क्षेत्रों में इस प्रकार की कृषि पद्धति प्रचलित है। तो उसमें प्रमुख रूप से हम देखें यूरो यूरोप, नीदरलैंड है, डेनमार्क, बेल्जियम, स्वीडन और इटली। लेकिन इन सभी देशों में भी हम देखते हैं कि इस, ये कृषि पद्धति जो है वो सर्वाधिक सफल या सक्सेस जो है वो डेनमार्क में डेनमार्क में देखने को मिलती है। डेनमार्क एक ऐसा देश है जहाँ पर प्रत्येक किसान जो है वो किसी न किसी सहकारी संस्था का सदस्य होता है। तो यहीं पर ये अधिक सक्सेस देखने को मिलता है हमें। अब दूसरा हम देखते हैं सामूहिक कृषि। सामूहिक कृषि जो है वो कृषि उत्पादन के साधनों का इस कृषि पद्धति में कृषि उत्पादन के साधनों का जो संपूर्ण स्वामित्व होता है वो किसी आ, समाज या सामूहिक श्रम पर आधारित होता है। इसमें किसान जो है वो अपने आ, उसके पास जितने भी संसाधन होते हैं, कृषि के उपकरण होते हैं, कृषि कार्य के लिए जो भी संसाधन उसके पास उपस्थित हैं, मिलते हैं, इन सभी संसाधनों को मिलाकर ये कृषि कार्य करते हैं। अब भूमि का इनको ये अथॉरिटी होती है कि ये जहाँ पर भी कृषि कार्य कर रहे हैं वहाँ पर भूमि का एक छोटा सा हिस्सा जो है वो अपने पास रख सकते हैं। पूरी तरह से इसमें सरकार का नियंत्रण होता है इस प्रकार की कृषि में, और जो उत्पाद इसमें होते हैं, कृषि से संबंधित जो भी उत्पाद मिलते हैं, इन उत्पादों को सरकार ही जो है वो निर्धारित मूल्य पर खरीदती है। इसके मतलब ये कृषि पद्धति जिस जो हम सामूहिक कृषि की बात कर रहे हैं, तो हम देखते हैं कि ये कृषि पद्धति कहाँ प्रचलित है। तो यूएसएसआर या जिसे हम पूर्व सोवियत संघ कहते हैं, अब इसका विघटन हो गया है और इसका सबसे बड़ा देश हमें पता है कि रूस है। तो पूर्व सोवियत संघ में ये प्रमुख रूप से इस प्रकार की कृषि पद्धति प्रचलित है और आपको पता होना चाहिए और बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी आपके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में ये बनता है कि पूर्व सोवियत संघ में सामूहिक कृषि को किस नाम से जाना जाता है। तो पूर्व सोवियत संघ में इसे कोल खहोज, कोल खहोज के नाम से जाना जाता है। ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। और इसके साथ ही साथ संगठन के आधार पर यदि आपसे पूछ लिया जाए कि सहकारी कृषि और सामूहिक कृषि, इन दोनों में क्या अंतर है, या तो इनकी अलग-अलग विशेषताएँ पूछी जा सकती हैं या इन दोनों में अंतर। तो ये जितने भी पॉइंट्स आपको बताए गए हैं इनकी विशेषताओं के संबंध में आप इसी को अंतर के हिसाब से भी लिख सकते हैं। तो हमने देखा कि जो सहकारी कृषि है वो एक किसी सहकारी संस्था या समूह के द्वारा संचालित की जाती है, लेकिन सामूहिक कृषि जो है वो इस पर पूरी तरह से आ, सरकार का या शासन का जो है वो स्वामित्व होता है। तो ये जो विशेषताएँ बताई गई हैं उसको आप ध्यानपूर्वक थोड़ा सा केयरफुली इसका स्टडी करेंगे, क्योंकि डिफरेंस के रूप में भी ये आपसे पूछा जाता है। कृषि की एक अन्य पद्धति है जिसे हम मिश्रित कृषि के नाम से जानते हैं। थोड़ी देर पहले हमने चर्चा भी की थी कि मिश्रित कृषि में हम फसलों के साथ साथ मतलब फसलों का उत्पादन तो किया ही जाता है और साथ ही पशुपालन का भी कार्य जो है वो किया जाता है। अब ये जो फसलों का उत्पादन यहाँ पर होगा वो किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए किए जाते हैं, तो प्रमुख रूप से हम देखेंगे इसके तीन उद्देश्य होते हैं। पहला, जो स्थानीय बाजार वहाँ का होता है उस स्थानीय बाजार में जो भोजन की डिमांड होती है उस भोजन की आपूर्ति के लिए फसलों का उत्पादन किया जाता है। पशुओं को जो चारा खिलाया जाता है उस चारे के लिए फसलों का उत्पादन किया जाता है। और तीसरी चीज़, ये जो फसल है उसको जब बेचा जाता है तो उसे बेचने से जो मुद्रा प्राप्त की जाती है तो उस मुद्रा को प्राप्त करने के लिए भी हम कहें कि मुद्रा प्राप्ति के उद्देश्य से, आय कमाने के उद्देश्य से ये कृषि की जाती है या इस कृषि में फसलों का उत्पादन किया जाता है।
अब प्रमुख रूप से कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं? तो हम, हमने तो देखा ही भाई कि मिश्रित कृषि में जितना फ़सलों का उत्पादन किया जाता है, उतना ही समान महत्व जो है वो पशुपालन को भी दिया जाता है। मतलब पशुपालन और फ़सलों का उत्पादन दोनों ही कार्य इसमें किए जाते हैं। तो प्रमुख फ़सलें यदि हम देखें तो गेहूँ, जौ, रई राई है, जई है, ये जो है ये इस कृषि की प्रमुख फ़सलें हैं। और इसमें हम देखेंगे कि इस कृषि पद्धति में जो खेत है इन खेतों का जो आकार है वो मध्यम आकार का होता है, ना बहुत बड़ा होता है और ना ही बहुत छोटा साइज़ होता है इसका। अब विश्व के किन किन क्षेत्रों में, किन किन देशों में इस प्रकार की कृषि की जाती है? तो पहला है यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। फिर हम बात करें कनाडा की, अर्जेंटीना, फ्रांस हो गया, जर्मनी है, यूके है, यूनाइटेड किंगडम और नीदरलैंड। और इसके साथ ही साथ जो दक्षिणी महाद्वीप हैं, इन दक्षिणी महाद्वीप के जो सम शीतोष्ण अक्षांशीय क्षेत्र हैं या वहाँ जो देश मिलते हैं, उन देशों में भी इस प्रकार की कृषि का कार्य किया जाता है। तो बच्चों, हमने देखा कि विश्व में जितने भी अलग-अलग प्रकार की कृषि पद्धतियाँ हैं, इन कृषि पद्धतियों पर हमने चर्चा की। आ, तो आ, ये कृषि जो है, हमने देखा कि प्राथमिक क्रिया या प्राथमिक व्यवसाय का एक महत्वपूर्ण भाग है या महत्वपूर्ण प्राथमिक क्रिया है, जिसकी अलग पद्धतियों पर, विभिन्न प्रकार की पद्धतियों पर हमने चर्चा की। और आप अपने बोर्ड परीक्षा के हिसाब से इसे तैयार करेंगे, क्योंकि बड़े क्वेश्चन के रूप में आपको किसी एक कृषि पद्धति को दिया जा सकता है। जैसे गहन निर्वाह कृषि को समझाइए, इसकी विशेषताओं का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो आपको अलग-अलग प्रकार की कृषि पद्धतियों को भी तैयार करना है, चाहे बड़े क्वेश्चन के हिसाब से हो या कुछ टर्म्स जो टर्मिनोलॉजी हमने इसमें यूज़ किए हैं कि कौन सी कृषि पद्धति को, जैसे स्थानांतरित कृषि की हमने बात की थी, झूमिंग कृषि की, तो इस झूमिंग कृषि को भी अलग-अलग देशों में अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। या अभी हमने देखा सामूहिक कृषि की बात करी, इस सामूहिक कृषि को पूर्वी सोवियत संघ में किस नाम से पुकारा जाता है। तो कुछ इस टाइप के जो टर्म्स हैं वो आपके छोटे प्रश्नों के हिसाब से इम्पोर्टेंट है, या दो कृषि पद्धतियाँ दे दिया जा सकता है और उनके बीच तुलनात्मक अध्ययन को कहा जा सकता है। तो आपको अपने परीक्षा के हिसाब से हर तरह से इस आ, कृषि जो प्राथमिक क्रिया है इसको तैयार करना है और अच्छी तरह से नोट्स बनाना है। हाँ, साथ ही जो हमने सभी प्रकार की जो कृषि पद्धतियों की बात की, तो चाहे कोई भी कृषि पद्धति आपसे पूछी जाए तो उसके क्षेत्र को आपको अपने मानचित्र में अनिवार्य रूप से दर्शाना है, क्योंकि आपको पता है कि हमारे भूगोल में मानचित्रों का, चित्रों का एक अलग ही महत्व है और ये मानचित्र के माध्यम से जब हम अपने उत्तर को रिप्रेजेंट करते हैं तो वो बहुत ही आकर्षक हम कह सकते हैं, हमारे उत्तर को बहुत ही आकर्षक बनाते हैं। तो आप कोशिश करेंगे, या मैं कहूँ कोशिश ही नहीं, ये अनिवार्य है कि आपको अपने हर उत्तर को मानचित्र या अलग-अलग प्रकार के डायग्राम के माध्यम से ही रिप्रेजेंट करना है। अब हम संगठन के आधार पर कृषि की पद्धतियाँ या कृषि के प्रकार पर बात करते हैं। तो मुख्य रूप से दो प्रकार की कृषि होती है संगठन के आधार पर। पहला है सहकारी कृषि और दूसरा सामूहिक कृषि। तो पहले हम इन दोनों में अंतर समझ लें, या सहकारी कृषि क्या है और सामूहिक कृषि क्या है, इस बात पर चर्चा कर लेते हैं। जब हम सहकारी कृषि कहते हैं तो ये कृषि का एक ऐसा प्रकार है जहाँ पर किसानों का एक समूह होता है और ये समूह जो है वो अपनी उनके खुद की जो कृषि से उत्पादन प्राप्त होती है उन्हें और उस उस उत्पादन से जो आय प्राप्त होती है, तो हम ये कहें कि किसानों का ये समूह जब अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के उद्देश्य से एक सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य करते हैं तो हम उसे सहकारी कृषि कहते हैं। और सहकारी कृषि के साथ ही जब हम सामूहिक कृषि की बात कर रहे हैं तो हम ये देखते हैं कि इस प्रकार की कृषि में उत्पादन के जो जितने भी संसाधन होते हैं, कृषि के उत्पादन के संसाधन, उस पर सभी पर जो स्वामित्व है, चाहे हम उत्पादन के साधन की बात करें या हम उत्पादन की बात करें, उन उत्पादनों को निर्यात करने, बेचने या खरीदने, इन सभी से संबंधित जो निर्णय का स्वामित्व होता है वो एक समाज या हम कहें कि सामूहिक आधार पर ये सारे निर्णय या स्वामित्व जो है, स्वामित्व से संबंधित निर्णय लिए जाते हैं, तो इसे हम सामूहिक कृषि कहते हैं। सहकारी कृषि हमने बताया कि आ, वो पूरा समूह किसानों का अपनी लाभ को अधिक करने के उद्देश्य से, पहले जितनी उनको आय प्राप्त होती थी कृषि से, उससे और अधिक लाभ कमाने के उद्देश्य से वो एक संस्था बनाकर, सहकारी रूप में संस्था बनाकर कार्य करते हैं।
इस कृषि में हम ये देखते हैं कि जो किसान होता है उसका व्यक्तिगत जो खेत है, उसका स्वयं का जो स्वयं की जो उसकी कृषि भूमि होती है, खेत होता है, वो उसकी ही होती है। उस पर पूरा अधिकार, उसका स्वामित्व जो है अपने खेत पर उस किसान का ही होता है। लेकिन उसका स्वामित्व होते हुए वो एक सहकारी रूप में कृषि करते हैं। दूसरी चीज़ हम देखते हैं कि ये जो सहकारी संस्था होती है वो हर प्रकार से प्रत्येक रूप में किसानों को सहायता प्रदान करती है। अब किस रूप में? भाई कृषि कार्य कर रहे हैं तो कृषि में उत्पादन करने के लिए उत्पादन के अलग-अलग साधनों की, उपकरण की, यंत्र या औजार की आवश्यकता पड़ती है। साथ ही साथ इसके लिए पूंजी की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो तात्पर्य ये है कि इन सभी से, सभी से जो संबंधित सहायता है वह ये संस्था जो संस्था बनाकर कृषि कार्य किया जा रहा है ये उन किसानों को प्रदान की जाती है। अब हम ये देखते हैं इसकी और एक अन्य जो विशेषता है वो ये है कि यह सहकारी संस्था जो है वो अपने उत्पादों को अपनी शर्तों पर बेचती है। मतलब आ, उन पर जोर जबरदस्ती नहीं की जा सकती। उनका मन है तो वो बेचेंगे, उन्हें लग रहा है कि इस उत्पाद को बेचने से हमें लाभ मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, तो ये उनकी मर्जी है कि वो इसे बेचेंगे, अदरवाइज उनकी मर्जी है कि वो उसे ना बेचें। पूरा स्वामित्व उनका है, उस संस्था का है। तो जो उत्पाद प्राप्त होता है उसे वो अपनी ही शर्तों पर बेचते हैं। तो ये सर्वाधिक सफल या इसकी जो सफलता है वो हमें डेनमार्क में देखी जाती है, क्योंकि डेनमार्क में जो प्रत्येक किसान है वहाँ का हर एक किसान किसी न किसी सहकारी संस्था है उसका सदस्य सदस्य जो है वो होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि इस प्रकार की कृषि या सहकारी कृषि जो है आपसे पूछा भी जा सकता है एक नंबर के क्वेश्चन में कि सहकारी कृषि सर्वाधिक सफल कहाँ रही है या कहाँ सर्वाधिक प्रचलित है, तो आपका उत्तर होना चाहिए डेनमार्क। अब ये तो बात हो गई सहकारी कृषि की। अब हम आ, दूसरी कृषि जिसे हम सामूहिक कृषि कहते हैं, आ, इस पर एक एक करके चर्चा कर लेते हैं कि इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो जैसा हमने कहा कि इसमें जो कृषि के आ, उत्पादन से संबंधित जो साधन होते हैं, चाहे हम पूंजी की बात करें, किसी भी यंत्र, औजार या उपकरण की बात करें, इन सभी पर जो स्वामित्व है वो स्वामित्व समाज का होता है या हम ये कहें कि ये सामूहिक श्रम पर आधारित होता है। सामूहिक रूप से किसी एक ही किसान का उसमें स्वामित्व नहीं होता है।
अब हम ये देखते हैं कि इसमें जो आ, किसान होते हैं, इस प्रकार की कृषि में जो किसान हैं वो अपने सभी संसाधनों को मिलाकर, मतलब प्रत्येक किसान के पास जितने भी संसाधन उपलब्ध हैं कृषि के, वो अपने सभी संसाधनों को मिलाकर जो है वो कृषि कार्य करते हैं। हाँ, उन्हें इतना अधिकार होता है कि वो भूमि का एक छोटा सा टुकड़ा या भूमि का एक हिस्सा जो है वो अपने लिए अपने पास रख सकते हैं, अपने दैनिक जीवन की या अपनी जो पर्सनल उनकी व्यक्तिगत जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति के लिए भूमि का एक हिस्सा वो अपने पास रख सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि इसमें सरकार का पूरा नियंत्रण होता है। हमने अभी सामूहिक सहकारी कृषि की बात की थी तो देखा था कि उसमें जो सहकारी संस्था होती है उस संस्था का पूरा नियंत्रण होता था, लेकिन सामूहिक कृषि में शासन का, सरकार का पूरा नियंत्रण होता है। मतलब जो सरकार होती है वो कृषि से जितने भी उत्पाद प्राप्त होते हैं उसको अपने एक निर्धारित मूल्य पर खरीदती है और अपनी ही शर्तों पर उसे जो हम ये कहें कि पूंजी या कृषि के कृषि कार्य के लिए जितनी भी पूंजी की आवश्यकता होती है तो अपनी शर्तों पर ही उन्हें ऋण उपलब्ध कराएगी या अपने निर्धारित मूल्य पर जो कृषि उत्पाद हो रहे हैं उन्हें वो अपनी शर्तों पर ही खरीदेगी। हाँ, जब इस उत्पाद से या हम ये कहें कि जब इस प्रकार की कृषि में अतिरिक्त उत्पादन प्राप्त होता है तो वो इस अतिरिक्त उत्पादन को आ, उनकी क्षमता के आधार पर, हम ये कहें कि उनके कार्य की प्रकृति के आधार पर, किनके कार्य की प्रकृति के आधार पर, किसानों के कार्य की प्रकृति के आधार पर अतिरिक्त जो उत्पादन होता है, जितना निर्धारित लक्ष्य रखा गया है उन किसानों के पास कि आपको भाई इतने का उत्पादन जो है वो करना है, यदि उस लक्ष्य से निर्धारित उत्पादन से अधिक प्राप्त होता है तो ये सभी किसानों में वितरित कर दिया जाता है, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। अब यदि हम बात करें कि इस प्रकार की जो कृषि है वो कहाँ चलन में है, तो इसका पूरा श्रेय जो है वो पूर्व सोवियत संघ यूएसएसआर को जाता है। या हम ये कह सकते हैं कि ये जो या हम ये कहें कि इस प्रकार की जो कृषि है वो साम्यवादी जो शासन होता था उसकी देन है और इसीलिए ये पूर्व सोवियत संघ या यूएसएसआर में प्रमुख रूप से प्रचलित है। और यदि आपसे पूछा जाए कि भाई कहाँ पर प्रचलित है तो आपको तो यूएसएसआर या पूर्व सोवियत संघ ही कहना है। लेकिन यदि कहीं कंफ्यूजन हो तो चूंकि पूर्व सोवियत संघ का जब विभाजन हुआ 1991 में तो उसका सबसे बड़ा देश जो है वो रूस था, तो आप ये भी कह सकते हैं कि ये प्र, इस प्रकार की जो कृषि पद्धति है वो रूस में प्रचलित है। आपके लिए एक छोटा प्रश्न और बनता है कि पूर्व सोवियत संघ में इस प्रकार की जो कृषि की जाती है उसे कोल खहोज के नाम से जाना जाता है, कोल खहोज। तो इस शब्द को आपको अपने दिमाग में बिठा के रखना है। हो सकता है वेरी शॉर्ट टाइप आंसर में एक नंबर के प्रश्न में आपसे ये पूछा जाए। पूर्व सोवियत संघ में इस प्रकार की जो कृषि है वो कोल खहोज के नाम से जानी जाती है। तो ये हो गई बात संगठन के आधार पर कृषि के प्रकार की। बच्चों, अभी तक हमने जो प्राथमिक व्यवसाय के अंतर्गत बात की, जिसमें हमने देखा कि पशुचारण का कार्य किया जाता है या कृषि की हमने बात की, तो इन सब के बाद एक प्रमुख प्राथमिक व्यवसाय या प्राथमिक क्रिया जो है वो खनन की है, माइनिंग। माइनिंग भी जो है वो एक प्राथमिक क्रिया है और वो इसलिए कि ये सीधे तौर पर प्रकृति से जुड़ी हुई है। तो पहले आप आ, या हम ये जान लेते हैं कि खनन क्या है, खनन क्रिया क्या है या माइनिंग किसे कहते हैं। धरातल या भूगर्भ को खोद कर खनिजों को निकालने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम खनन कहते हैं या माइनिंग कहते हैं। बच्चों, आपको इसमें एक बात ध्यान में रखनी होगी, जो प्राथमिक क्रिया है आ, या हम ये कहें कि जितने भी जो श्रमिक हैं, जो लोग, जो व्यक्ति प्राथमिक क्रिया में संलग्न होते हैं, लगे हुए होते हैं, चाहे वो कोई भी कार्य करें, खनन का कार्य करें या पशुचारण करें या कृषि करें, संग्रहण का कार्य करें, मतलब किसी भी प्रकार के प्राथमिक क्रिया में वो लगे रहें, इस प्रकार के श्रमिकों को लाल कॉलर श्रमिक कहा जाता है, क्योंकि अपने इस कार्य के लिए वे घर से बाहर निकलते हैं, इस कारण इन्हें लाल कॉलर श्रमिक कहा जाता है। अब हम आगे देखते हैं, हम माइनिंग की बात कर रहे थे और हमने देखा, और इस पिक्चर में भी आप बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि धरातल में खुदाई की जा रही है और खोद कर जो अलग-अलग प्रकार के अयस्क हैं वो निकाले जा रहे हैं। कहीं पर हम कोयले की बात कर रहे हैं, हाँ, लौह अयस्क निकाला जाएगा, मैग्नीज निकाला जाएगा। तो किसी भी प्रकार के खनिज को निकालने की जो प्रक्रिया है धरातल को खोदकर, उसे हम माइनिंग या खनन कार्य कहते हैं।
अब ये देखते हैं कि भाई जो खनन या खनन कार्य जो किया जाएगा तो खनिजों को निकालने के लिए किया जा रहा है, लेकिन ये जो खनिज हैं वो हर जगह अलग-अलग वितरित हैं, मतलब समान रूप से इनका वितरण जो है वो हमें देखने को नहीं मिलता। कहीं पर इनकी मात्रा अधिक है, कहीं पर कम है, कहीं पर ये कम गहराई में ही मिलते हैं और कहीं पर अधिक गहराई में। तो खनन कार्य को प्रभावित करने वाले कुछ कारक हैं। पहला है भौतिक कारक और दूसरा है आर्थिक कारक। तो जब हम भौतिक कारक की बात करते हैं तो भौतिक कारक में हम देखते हैं जो खनिजों का जमाव है, खनिजों के जमाव का आकार हम कह सकते हैं कि कितने एरिया में वो खनिज जो है वो फैला हुआ है, उसकी क्वालिटी या गुणवत्ता की हम बात करते हैं कि जब भी हम बात कर रहे हैं कि हमें पता चला कि इस स्थान पर खनिज का जो है वो निक्षेप है, जमाव पाया जा रहा है, तो सबसे पहले ऐसा नहीं भाई कि हमें पता चला और हमने सीधे खनन कार्य जो है वो शुरू कर देंगे हम, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। पहले हम इन बातों की जानकारी इकट्ठी करेंगे जिसमें हम बात कर रहे हैं कि भौतिक कारक, तो उसके अंतर्गत कितने क्षेत्र में इसका उस खनिज का जमाव है। खनिज कोई भी हो सकता है, अभी हमने बात की, लौह अयस्क हो सकता है, मैग्नीज हो सकता है, कोयला हो सकता है, तो कितने एरिया में जमा, जमाव है। दूसरी चीज क्वालिटी क्या है उस खनिज की, गुणवत्ता क्या है और उसकी उपस्थिति कहाँ पर है, मतलब धरातल से थोड़ी दूर पर ही, मतलब कम गहराई पर है या अधिक गहराई पर है। देखिए अब ये ऐसे प्रभावित करता है कि मान लो हमें पता तो चला कि निक्षेप है, लेकिन हमें ये पता लगाना आवश्यक होगा कि पर्याप्त मात्रा में उस खनिज का जमाव है या नहीं है। दूसरी चीज़, वो अच्छी गुणवत्ता का खनिज है या नहीं है। मान लो हम बात करते हैं लौह अयस्क की ही, तो लौह अयस्क भाई खुदाई करना इतना आसान तो है नहीं कि एक कुदाली ले आई और हम खुदाई करके उस खनिज को निकाल लेंगे। खनन कार्य में बहुत अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, बड़े-बड़े उपकरण की आवश्यकता होती है जो गहराई में खुदाई कर पाए। तो मतलब ऐसा ना हो कि निक्षेप का, निक्षेप के जमाव की हमें जानकारी मिली, लेकिन वो निक्षेप जितने क्षेत्र में उसका जमाव है उस खनिज को निकालने से अधिक हमें उसको निकालने की प्रक्रिया या प्रोसेस में हमारा खर्च हो गया।
उससे अधिक पूंजी जो है वो कास्ट या लागत उसमें लग गई, तो फिर उसको निकालने का कोई अर्थ ही नहीं रह जाता। या फिर ऐसी गुणवत्ता या ऐसी क्वालिटी का खनिज निकला जो बहुत ही निम्न कोटि का है या यूजलेस है, उसका उतना उपयोग नहीं है, तब भी उस खनन कार्य में हमें उतनी पूंजी या लागत लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो इसीलिए खनन कार्य करने के पहले हमें इन सभी चीज़ों की जानकारी लगानी चाहिए या होनी चाहिए। अब ये तो हो गए भौतिक कारक। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं दूसरा है आर्थिक कारक। आर्थिक कारक के अंतर्गत देखते हैं, पहला जो है वो खनिजों की मांग, दूसरा तकनीकी ज्ञान और तीसरा पूंजी। और पूंजी के साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो श्रम है, श्रम कितनी मात्रा में उपलब्ध है और परिवहन। आर्थिक कारक में ये सारी चीज़ें भी जो हैं वो खनन कार्य को प्रभावित करती हैं। भाई पूंजी जब तक नहीं होगी तो हमें निक्षेप या जमाव की जानकारी तो है, लेकिन हमारे पास पूंजी ही नहीं है तो तब तक हम खनन कार्य कैसे करेंगे? हमारे पास वो तकनीक ही नहीं है जिससे हम बहुत अच्छी तरह से उस खनिज को धरातल के भूगर्भ से बाहर निकाल पाएँ, तब तक भी हम खनन कार्य नहीं कर सकते। और हो सकता है कि उस क्षेत्र में उस खनिज की डिमांड नहीं है तो भी उसे खनन कार्य करके या उसमें लागत लगाकर उस खनिज को निकालने का कोई अर्थ नहीं रह जाता। तो ये कुछ भौतिक और आर्थिक कारक हैं जो खनन कार्य को प्रभावित करते हैं। अब हम बात करते हैं कि अभी जैसे हमने कहा कि खनिज की जो उपलब्धता है वो कहीं कम कहीं ज़्यादा, धरातल में भी मिल रहा है तो हम देखेंगे कि कहीं वो कम गहराई पर ही उपलब्ध हो जाता है और कहीं पर बहुत अधिक गहराई में उसकी स्थिति होती है। तो इस आधार पर हम देखें हैं, देखते हैं कि उस खनिज को निकालने की दो विधियां होती हैं या खनन की दो विधियां हैं। पहला है धरातलीय खनन और दूसरा है आपका भूमिगत खनन। तो जब हम धरातलीय खनन की बात कर रहे हैं तो इसे हम ओपन कास्ट माइनिंग के नाम से भी जानते हैं, या मैं ये कहूँ कि हिंदी में विवृत खनन के नाम से भी जाना जाता है। चूँकि हम धरातलीय खनन ही कह रहे हैं, इस पिक्चर में भी आप देख रहे होंगे कि कुछ लेबर्स जो हैं वो खुदाई का कार्य कर रहे हैं, खनन कार्य कर रहे हैं और बहुत अधिक गहराई पर उन्हें नहीं जाना पड़ रहा है। हम विश्व में भी बहुत ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर हम देखेंगे कि कोयला या लौह अयस्क जो है वो धरातल की ऊपरी सतह पर ही, मतलब बहुत अधिक गहराई नहीं, बहुत कम गहराई पर ही वो उपस्थित होती है। तो जब बहुत कम गहराई पे उसके ऊपरी आवरण तक ही हमें खुदाई करनी पड़ रही है और उससे उस खनन कार्य से वहाँ पर खनिज निकाले जाते हैं तो उसे हम धरातलीय खनन कहते हैं।
और चूँकि हम इसमें हमें बहुत अधिक गहराई पर खनन कार्य या खुदाई नहीं करनी होती है, इसलिए ये खनन की जो ये विधि है वो बहुत सरल होती है और सरल के साथ ही साथ बहुत सस्ती पड़ती है। इसमें बहुत ज़्यादा लागत नहीं आती क्योंकि हमें बहुत अधिक गहराई में खुदाई करने वाले मशीनों की आवश्यकता या औजार की आवश्यकता नहीं पड़ती है। फिर हम देखते हैं कि चूँकि हमें बहुत अधिक गहराई में भी नहीं जाना है धरातल में या भूगर्भ में, इसलिए हमें किसी भी प्रकार के उपकरण या फिर हम कहें कि जो सुरक्षात्मक उपाय हैं, जो लेबर वहाँ अंदर गहराई की तरफ जाएंगे उनके लिए सुरक्षात्मक उपाय करने की हमें आवश्यकता नहीं पड़ती, इसलिए ये जो है वो हमें बहुत सस्ता पड़ता है। और तीसरा हम देखते हैं कि इसमें उत्पादन जो है, खनन का उत्पादन बहुत जल्दी होता है और अधिक मात्रा में भी होता है। मतलब गहराई से हम निकालेंगे तो उन खनिजों का, उस अयस्क का बहुत नुकसान हो जाता है और समय भी लगता है कि हम पहले कुएं खोदेंगे फिर वहाँ पर से खनिज अयस्क निकालेंगे। लेकिन चूंकि हमें बहुत अधिक गहराई में हम नहीं जा रहे हैं, कम गहराई में ही हमें वो अयस्क मिल जा रहा है, इसलिए उत्पादन भी अधिक होता है और वो बहुत हम ये कहें कि सही सलामत रूप में वो अयस्क जो है वो हमें मिल जाता है। तो इस प्रकार के खनन में हमें समय की भी बचत होती है और उत्पादन भी अधिक प्राप्त होता है। अब हम देखें कि जितने भी विकसित देश हैं वो वहाँ पर वो देश जो है वो खनन के कार्य से पीछे हट रहे हैं। मतलब उसमें वो बहुत ज़्यादा हम कहें कि अपनी पूंजी को नहीं लगाना चाहते। वहाँ पर खनन कार्य बिल्कुल नहीं देखने को मिलता, चाहे हम यूरोप की बात कर लें, पश्चिमी यूरोप विशेषकर, या उत्तरी अमेरिका की बात कर लें। लेकिन जो विकासशील देश हैं वहाँ पर हम देखेंगे कि खनन कार्य को बहुत अधिक महत्व दिया जाता है और वो इसलिए दिया जाता है कि ये अपने जो विकासशील देश हैं वहाँ पर जनसंख्या भी बहुत अधिक है, बहुत अधिक घनत्व देखने को मिलता है, तो इन्हें बहुत सस्ते श्रमिक जो हैं वो मिल जाते हैं। और जब श्रमिक इस खनन कार्य में लगे रहेंगे तो उन्हें रोजगार की प्राप्ति होगी और जब काम मिलेगा, रोजगार मिलेगा तो उससे आय उन्हें प्राप्त होगी। तो इस कारण से विकासशील देश में जो है खनन कार्य जो है वो बहुत उन्नति पर है या बहुत सारे लोग उस देश की बहुत अधिक जनसंख्या जो है वो खनन कार्य में लगी हुई है। लेकिन विकसित देश में चूँकि यहाँ पर लेबर कास्ट ही बहुत अधिक पड़ जाता है, इसलिए यहाँ पर बहुत कम जो है लोग खनन कार्य में लगे हुए हैं।
अब खनन की जो दूसरी विधि है, भूमिगत खनन, इसकी हम बात करते हैं। भूमिगत खनन जो है, चूँकि नाम से ही, शब्द से ही हम कहें कि स्पष्ट हो रहा है, भूमिगत बहुत अधिक गहराई में जो है वो खनन कार्य किया जाता है, या ऐसे क्षेत्र जहाँ पर बहुत अधिक गहराई में खनिज अयस्क मिलते हैं तो उन खनिज अयस्क को निकालने के लिए पहले कुएँ की खुदाई की जाती है और कुएँ, गहराई वाले कुएँ खोदने के पश्चात वहाँ से वो अयस्क जो है वो निकाले जाते हैं। यहाँ पर इस पिक्चर से आपको बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट हो रहा होगा। और हम देखते हैं कि चूँकि ये कुएँ खोदे जा रहे हैं तो जो श्रमिक नीचे जाएँगे जांच करने की कितनी मात्रा में है, कैसे, कैसा अयस्क है या जो निकालने का वो कार्य करेंगे, तो चूँकि वो बहुत अधिक गहराई तक उतर रहे हैं उस कुएँ में या कूप में, तो ये एक बहुत जोखिम भरा कार्य होता है। और इस प्रकार के जो खनन की प्रोसेसिंग होती है, माइनिंग की प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग होती है, उसमें समय तो लगता ही है और समय के साथ-साथ बहुत अधिक जो है जोखिम भरा होता है। और चूँकि उन लेबर्स के लिए, श्रमिकों के लिए उन्हें सुरक्षात्मक उपकरण की जो आवश्यकता पड़ती है, इसलिए ये बहुत अधिक खर्चीला भी होता है। और साथ ही साथ जो श्रमिक जा रहे हैं, तो जो कि हम कह रहे हैं कि भाई बहुत जोखिम भरा है, क्योंकि वहाँ पर आग लगने या जहरीली गैसों के <clears throat> या जहरीली गैसों के रिसाव होने जैसी समस्या का डर बना रहता है। और हम अक्सर ये देखते हैं कि जो लौह अयस्क की खदानें हैं या कोयले की खदानें हैं, उसमें इस प्रकार की जो दुर्घटनाएँ हैं वो अक्सर देखने को मिलती हैं। फिर हम अपने छत्तीसगढ़ की भी बात कर लें, हम अपने छत्तीसगढ़ में भी इस प्रकार की अधिकतर दुर्घटनाएँ जो हैं वो हमें सुनने में आती है या हम देखते हैं कि जो कोयले की खदानें हैं या लौह अयस्क की जो खदान है वहाँ पर जहरीली गैसों के रिसाव होने से या आग लगने से बड़ी दुर्घटना घट जाती है और बहुत सारे श्रमिकों की मृत्यु भी हो जाती है। तो ये एक डर जो है वो भूमिगत खदान, भूमिगत खनन कार्य में लगा रहता है। तो ये हो गई खनन की विधियाँ। अब हम बात कर लेते हैं कि भाई जब हम खनन कार्य कह रहे हैं तो चूँकि हमने कहा कि खनन जो है वो खनिज अयस्क का किया जाता है, तो खनिज कौन-कौन से खनिज हैं? हम महत्वपूर्ण खनिजों की बात करें तो लौह अयस्क है, मैग्नीज है, तांबा है, बॉक्साइट है, कोयला है। आइए अब हम आ, इस पे बात कर लेते हैं कि ये आ, जो खनिज हैं वो कहाँ-कहाँ पर प्रमुख रूप से मिलते हैं, या हम ये कहें कि इनका अधिक उत्पादन जो है वो विश्व के किन-किन देशों में होता है और इसके प्रकार कौन-कौन से हैं।